Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आप लोगों के लिए मकर सक्रांति स्पेशल गुड़ तिल की चक्की की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये बिल्कुल मार्केट जैसी कुरकुरी और क्रिस्पी है। मैं इसे तोड़कर भी बताती हूँ। ये देखिए। तो आइए बिना कोई देर किए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।
गुड़ तिल की चक्की बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है एक कटोरी वाइट कलर की तिल। आप जिस कटोरी से तिल को मेज़र करते हैं उसी कटोरी से आपको गुड़ भी मेज़र करना है। उतनी ही क्वांटिटी में आपको गुड़ भी लेना है जितना आप तिल लेते हैं। गुड़ आपको बिल्कुल लाइट कलर का लेना है, गुड़ डार्क नहीं होना चाहिए वरना हमारी तिल पापड़ी बहुत ही डार्क बनेगी। मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दी है। अब इस कढ़ाई के अंदर सबसे पहले हम डालेंगे ये तिल। इस तिल को हमें मीडियम फ्लेम पर सूखी कढ़ाई के अंदर रोस्ट करना है। हमें इसे कंटिन्यू चलाते रहना है। जैसे इसका हल्का सा कलर चेंज होगा हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। मुश्किल से चार से पाँच मिनट लगेंगे हमें इस प्रोसेस में। ये देखिए मैंने इसे एक प्लेट में निकाल लिया है। अब उसी कढ़ाई के अंदर हम इसमें डालेंगे ये आधा कप के करीब पानी। हम यहाँ पर पानी इसलिए यूज़ कर रहे हैं ताकि हमारा गुड़ एकाएक कढ़ाई के नीचे तले पर ना चिपके। यहाँ पर मैंने गुड़ को अच्छे से कूट कर डाला है, थोड़ा मोटा मोटा तोड़ लिया था इसे। अभी भी हमें गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम ही रखना है। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर मेल्ट होने देंगे। ये देखिए हमारा गुड़ बहुत अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब हम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे। एक बार हमारा गुड़ मेल्ट हो जाए उसके बाद हमें गैस का फ्लेम लो कर देना है। ये देखिए हमारे गुड़ में कुछ इस तरह से ऊपर बबल्स दिखाई देने लगेंगे आपको, जैसे जैसे ये पकने लगेगा। ये इसकी पहचान है पकने की। मैंने यहाँ पर एक कटोरी में थोड़ा सा ठंडा पानी लिया है। इस पानी के अंदर हम गुड़ की दो तीन बूंदें डालकर देखेंगे कि हमारा गुड़ जो है वो अच्छे से पका है या नहीं। हमें इसे कंटिन्यू चलाते रहना है, इससे एक मिनट से ज़्यादा हमें ऐसे ही नहीं छोड़ना है। हर एक मिनट में हमें इसे चलाते रहना है, वरना ये नीचे चिपकने लगेगा। गुड़ की खासियत होती है बहुत जल्दी तले में चिपकने लगता है। जब तक हमारा गुड़ पक रहा है तब तक हम दूसरी प्रोसेस कर लेते हैं।
मैंने यहाँ पर एक बेलन लिया है चक्की को बेलने के लिए, जिससे कि हम रोटी बेलते हैं। उसे हम अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। हमें ऑयल लगाने में किसी भी तरह की कोई कंजूसी नहीं करना है, हमें बहुत ही अच्छे से ऑयल लगाना है। इससे कि हमें चक्की को बेलने में भी आसानी होगी और हमारी चक्की जो है वो चिपकेगी भी नहीं। और हमें जिस प्लेटफॉर्म पर चक्की को बेलना है उस प्लेटफॉर्म को भी ऑयल से बहुत ही अच्छे से ग्रीस करना है। नीचे भी आप अच्छे से ऑयल लगाएं। जहाँ तक हो सके आप किचन पट्टी, किचन का जो प्लेटफॉर्म होता है वहाँ पर आप अपनी चक्की को बेलें। इससे क्या होगा कि आपकी चक्की जो है प्लेटफॉर्म से आसानी से निकल जाएगी। ये देखिए, मैंने यहाँ पर अच्छे से ऑयल लगा लिया है। अब चक्की को काटने के लिए मैंने यहाँ पर इस तरह का एक छोटा सा ढक्कन लिया है। आप कोई भी चीज़ ले सकते हैं, जो भी आप शेप देना चाहे चक्की को, कोई भी चीज़ ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक ढक्कन लिया है जो कि तीखा है, आप चाहे तो कटोरी भी ले सकते हैं, पर ध्यान रहे आप जो भी चीज़ ले रहे हैं वो तीखा होना चाहिए, चाहे वो ढक्कन हो, कटोरी हो या चाकू हो। इससे कि हमारे चक्की के शेप में फिनिशिंग आएगी। ये देखिए, आप इस तरह का प्लेन चाकू भी ले सकते हैं। जो भी चीज़ आप लेते हैं वो तीखी होनी चाहिए, प्लस उसे भी ऑयल से अच्छे से ग्रीस करना है। अब आ गए हैं हम हमारे गुड़ की तरफ। ये देखिए, हमारा गुड़ पहले से काफ़ी डार्क हो गया है और बहुत सारे बबल्स आ गए हैं इसके ऊपर। अब हम इसे अच्छे से हिला लेंगे। हमने गैस का फ्लेम बिल्कुल लो किया हुआ था जब तक हम बाकी की प्रोसेस कर रहे थे। अब हम दो तीन ड्रॉप इस ठंडे पानी के अंदर डालकर देखेंगे गुड़ की कि हमारा गुड़ जो है अच्छे से पका है या नहीं चक्की के लिए। ये देखिए, मैंने कटोरी के अंदर दो तीन ड्रॉप डाल दी है। अब हम इसे दोनों हाथ से तोड़कर देखेंगे।
ये देखिए, अभी भी हमारा गुड़ कुछ इस तरह से खिंचा रहा है। इसका मतलब ये है कि ये अभी भी अच्छी तरह से नहीं पका है।
हम इसे और चार पाँच मिनट पकने देंगे। ये देखिए, वापस हमारे गुड़ के ऊपर बबल्स दिखाई देने लगे हैं। अब हम एक बार और इसे अच्छे से हिला लेंगे। ये देखिए, मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और वापस हम दो तीन ड्रॉप इस पानी के अंदर डालकर देखेंगे। और इस प्रोसेस को हमें तब तक दोहराना है जब तक कि हमारा गुड़ जो है बिल्कुल पापड़ की तरह न टूटने लग जाए। ये देखिए, अभी भी यह गुड़ अच्छी तरह से नहीं पका है, अभी भी इसमें थोड़ी सी कसर बाकी है, अभी भी ये च्युइंगम की तरह टूट रहा है। पहले से बेटर है लेकिन परफेक्ट नहीं है, इसलिए हम इसे दो चार मिनट और पकाएंगे। अब वो स्टेज ज़्यादा दूर नहीं है। हम दो बार उस प्रोसेस को दोहरा चुके हैं। ये देखिए, वापस हमारे गुड़ के ऊपर बबल्स आने लगे हैं। अब हम वापस में अच्छे से हिला लेंगे और दो तीन ड्रॉप वापस पानी के अंदर डालकर देखेंगे।
ये थर्ड टाइम हम इस प्रोसेस को फॉलो कर रहे हैं। ये देखिए, परफेक्ट। हमें यही कंसिस्टेंसी चाहिए हमारे गुड़ की। अब ये बिल्कुल पापड़ की तरह टूट रहा है, ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब ये चक्की बनाने के लिए रेडी है। अब हम जल्दी से बिना कोई देर किए इस तिल को इसके अंदर डाल देंगे। अब हम सबसे पहले गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और बहुत ही फुर्ती से और बहुत ही केयरफुली इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हमें किसी तरह की कोई ढील पट्टी नहीं करना है। आपको गुड़ के अंदर तिल्ली डालने के बाद सारे काम बहुत ही फास्ट करना है, प्लस बहुत ही केयरफुली करना है, क्योंकि गुड़ के अंदर तिल डालने के बाद ये बहुत ही जल्दी सूखने लगती है। उसके बाद इसे मिलाना प्लस इसे बेलना, इसकी कटिंग करना बहुत रिस्की हो जाता है। ना ही इसकी अच्छे से कटिंग हो पाती है, ना ही ये अच्छे से इसे हम बेल सकते हैं। ये देखिए, मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम आ गए हैं हमारे प्लेटफॉर्म की तरफ, जहां हमने पहले से ही ऑयल से ग्रीस किया हुआ है। ये देखिए, हम सारी गुड़ तिल्ली को इस प्लेटफॉर्म के ऊपर डाल देंगे। आप चाहे तो यहाँ पर एक प्लास्टिक की शीट भी ले सकते हैं, प्लेन शीट, जिसमें हम कपड़े पैक करते हैं। उसकी हेल्प से उसे आप अच्छे से ऑयल से ग्रीस करके इसे अच्छे से प्रेस करके इसे सेट कर सकते हैं, या फिर आप अपने हाथों को भी ऑयल से ग्रीस करके हाथों से भी इसे अच्छे से सेट कर सकते हैं। लेकिन हाथों पे थोड़ी रिस्क रहेगी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म होती है। आप इस जगह प्लास्टिक की शीट ले लें, ऑयल से ग्रीस करके बेटर होगा। अब हम इसे जल्दी से बेलन की हेल्प से बेल लेंगे। आपको बहुत ही फास्ट करना होगा ये काम, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी सूखने लग जाएगी और इसे कटिंग करने में हमें बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। आप इसे मोटा बेलें या पतला, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि आप इसे मोटा भी बेलेंगे तो भी आपकी चक्की उतनी ही क्रिस्पी रहेगी जितनी कि पतला बेलने पर। अगर आपको यकीन नहीं आता तो आप भी ट्राई करके देखिएगा। ऐसा नहीं कि आप बहुत ज़्यादा मोटी बेलें, पतली से थोड़ी मोटी होगी चलेगी, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये देखिए, मैंने पूरी गुड़ तिल्ली की पपड़ी को बेल लिया है। अब मैं इस ढक्कन की मदद से इस तरह से इसे शेप दे रही हूँ। आप चाहें तो इसे स्क्वायर शेप भी दे सकते हैं नाइफ की हेल्प से, या फिर कोई भी शेप दे सकते हैं। जब तक ये हमारी गुड़ तिल की पट्टी गीली है, सूखने के बाद इससे शेप देना मुश्किल है। ये देखिए, ये हार्ड भी होने लग गई है, इसलिए मुझे इस तरह से हथेली से प्रेस करना पड़ रहा है।
अब हम सबको इसी तरह से शेप दे देंगे। देखिए मैंने सबको शेप दे दिया है। अब हम नाइफ या स्पैचुला की हेल्प से इसे बहुत ही आहिस्ता से निकाल लेंगे। इसे निकालना थोड़ा सा रिस्की होता है, बहुत ही आहिस्ता से निकालें वरना ये टूट भी सकती है, क्योंकि ये काफ़ी कुरकुरी होती है, क्रिस्पी होती है। ये देखिए मैंने इसको निकाल लिया है। कितनी प्यारी लग रही है हमारी गुड़ तिल की चक्की, ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम सारी गुड़ तिल की चक्की को इसी तरह से निकाल लेंगे। ये देखिए मैंने दूसरी भी निकाल ली है। ये देखिए मैंने सारी गुड़ तिल की चक्की को निकाल लिया है। गोल कटिंग के अलावा साइड्स की जो कटिंग थी टूटी फूटी वो भी मैंने इसी के अंदर रखी है। ये देखिए मैं आपको इसे तोड़कर भी दिखा देती हूँ कि ये कैसी बनी है, और आप इसकी मोटाई भी देख सकते हैं कि ये कितनी मोटी है, कितनी पतली बनी है। ये देखिए ये किसी तरफ से थोड़ी सी मोटी, किसी तरफ थोड़ी सी पतली है, लेकिन फिर भी काफ़ी कुरकुरी, काफ़ी क्रिस्पी है। मैं आपको तोड़ के बताती हूँ। ये देखिए ये कितनी आसानी से और कितनी अच्छे से टूट रही है। काफ़ी क्रिस्पी बनी है ये, बिल्कुल मार्केट जैसी। आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
आप इस मकर संक्रांति मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत जल्द मिलती हूँ आपसे अगली रेसिपी के साथ। Thank you.